तो हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। तो स्वागत है आप सभी का आज के reasoning के क्लास में। हमारा reasoning में number analogy का सीरीज चल रहा था, तो आज उसमें हम लोग कवर करने वाले हैं आज पार्ट नंबर 36। तो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अलग-अलग टाइप के हैं, ऑलमोस्ट अब खत्म ही होने वाला है हमारा ऑल टाइप का क्वेश्चन, ठीक है। तो आप अपना कॉपी और पेन लेकर जल्दी से बैठ जाइए आज का reasoning का क्लास कवर करने के लिए। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है 14, 194, देन 16 और क्वेश्चन मार्क। ऑप्शंस आपके सामने हैं 254, 256, 258 और 260। कौन सा नंबर इस क्वेश्चन मार्क की जगह पे बैठेगा, ठीक है। क्वेश्चन और ऑप्शन आप लोग देख लिए, आप लोग को पता है क्या करना है। वीडियो को पॉज करना है और खुद से सॉल्व करना है, ठीक है। नहीं बन पाता है देन वीडियो को कंटिन्यू करके देखिए किस तरीके से बना है। हर क्वेश्चन में जाने से पहले आपको खुद से ट्राई करना है, अगर नहीं बन पाता है तभी आगे देखिए किस तरीके से बन रहा है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व किया जाए आप लोग अपने से सॉल्व करना स्टार्ट करिए। देखिए नहीं बनता है तब जरूर देखिए किस तरीके से बन रहा है। अगर मैं इस 14 और 194 को कंपेयर करूं, ठीक है, तो ये 194 14 का स्क्वायर के आसपास है, यानी कि 14 का स्क्वायर जो होता है वो होता है 196। और इस 196 में अगर मैं माइनस टू करूं तो मुझे मिल रहा है 194, यानी कि ये नंबर मिल रहा है। तो वही सेम कंडीशन हम लोग राइट हैंड साइड में अप्लाई करके देखते हैं, यानी कि 16 के साथ। 16 का स्क्वायर जो होता है वो होता है 256, और 256 में हमें क्या करना है, माइनस टू करना है। क्यों माइनस टू करना है, क्योंकि यहां भी हम लोगों ने वही किया था। तो वही सेम, तो हम माइनस करने से 254 आएगा। तो ऑप्शन में कहीं 254 दिख गया तो हमारा बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर ए ही हमारा 254 है, हमारा बिल्कुल सही है आंसर, ठीक है। मैं आशा करता हूं आप लोग खुद से बना भी लिए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, क्या कह रहा है, 3 और 30, देन 7 और क्वेश्चन मार्क, देन ऑप्शन है आपके पास 310, 320, 340 और 350। किस तरीके से बनेगा देखिए, वीडियो पॉज करिए, खुद से बनाइए, नहीं बन पाता है तो देन कंटिन्यू करके देखिए किस तरीके से बन रहा है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे 3 और 30, यानी कि अगर मैं इस 3 का क्यूब लिखूं जो कि होता है 27, ठीक है, और इस 27 में मैं प्लस 3 कर दूं तो आ जाएगा 30, यानी कि यहां तक का तो बात सही है। उसके बाद 7 का बात आता है, 7 को भी हम इसी तरह के अगर लिखें, 7 का क्यूब क्या होता है, 7 का क्यूब होता है 343। इस 343 में मैं अगर प्लस 7 जोड़ दूं, ठीक है, तो इसमें आएगा 350। तो 350 तो ऑप्शन नंबर डी है ही। यहां पे बस हम जिसका क्यूब ले रहे हैं उसका एडिशन भी कर देंगे, ठीक है, बस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आइए, 11 और 121, देन 111 और क्वेश्चन मार्क, ऑप्शन से आपके पास देख सकते हैं, ठीक है। तो किस तरीके से बनेगा ये क्वेश्चन देखिए, आप लोग खुद से बनाने का कोशिश करिए, ठीक है। अगर मैं इस 11 और 121 का बात करूं तो ये आप लोग को क्लियरली दिख रहा है कि 11 का स्क्वायर होता है 121। तो वही सिंपली 111 का भी स्क्वायर अगर हम लोग करेंगे, 111 का स्क्वायर तो आता है ऑप्शन नंबर सी आएगा, ठीक है।
करके देखिएगा, यही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, सिक्स और टू वन सिक्स, फाइव और क्वेश्चन मार्क, ऑप्शन है एक सौ पच्चीस, पचास, पचहत्तर, एक सौ पचास, कौन सा होगा इसके जगह? तो यहाँ पे कंडीशन क्या बन रहा है देखिए, अगर मैं इस सिक्स का क्यूब लिखूं तो दो सौ सोलह आता है, वही अगर मैं फाइव का भी अगर क्यूब देखूं तो पच्चीस और एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो ऑप्शन में एक सौ पच्चीस है, तो ऑप्शन नंबर ए एक सौ पच्चीस है। यहाँ पे जो काम था वो क्यूब का काम था, ठीक है, क्यूब लेके करना था सॉल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का लास्ट, one zero seven one one four four nine, then one zero six और क्वेश्चन मार्क, ऑप्शन आपके सामने देख सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग खुद से सॉल्व करिए, नहीं बन पाता है तो देखिए यहाँ पे भी हम लोग क्या करना है, बिल्कुल स्क्वायर चेक करना है, ठीक है, जैसे हम लोग इस क्वेश्चन में किए थे। इसमें क्या है, एक सौ सात का स्क्वायर होता है one one four four nine, एक सौ छह का भी स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आप लोग चेक करके देख लीजिएगा। तो ये हो गया आपका आंसर। तो कवर हो गया आज का हमारा part number thirty six number analogy का। ऑलमोस्ट सभी टाइप के क्वेश्चन कवर होने ही वाले हैं, जस्ट कुछ और बच्चा होगा वो भी हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अपना जल्दी से नोट्स बना लीजिए, लिख लीजिए। अगर आप अभी तक आप नहीं लिखे हो तो वीडियो को पॉज करके जल्दी से लिख लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching the video. और railway group d का एग्जाम बिल्कुल सामने है और उसके लिए अच्छी तरीके से तैयारी करते रहिए। तब तक के लिए थैंक यू, मिलते हैं एक और नए वीडियो में।